नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS By Niraj Sir में। जैसा कि आप लोग देख रहे थे, भौतिक विज्ञान की हम लोग प्रैक्टिस कर रहे थे। तो भौतिक विज्ञान का ये थर्ड पेपर होगा, पैंतीस प्लस क्वेश्चंस होंगे, एमसीक्यूज टाइप के होंगे और प्रीवियस ईयर से रिलेटेड होंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट है सभी वनडे एंट्रेंस के लिए, जहाँ पे भी साइंस क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे वो एसएससी का एग्जाम हो, रेलवे का हो या फिर लोअर पीसीएस, आरओ आरओ या फिर यूपी पीसीएस का हो, ठीक है। सभी जगह साइंस का महत्वपूर्ण योगदान है। तो देरी न करते हुए क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। पानी का भारीपन किस विलय के कारण होता है? तो पानी का जो भारीपन है वो किस विलय के कारण होता है? इसका राइट आंसर क्या होगा? तो calcium, B is the right answer. Next time पे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। निम्न में से किससे टेप रिकॉर्डर की टेप लेपित रहती है? तो टेप रिकॉर्डर की जो टेप है वो किससे लेपित रहती है? सदैव लेपित रहती है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं, नीला थोथा, जिंक ऑक्साइड, फेरोमैग्नेटिक चूर्ण या फिर पारा। राइट आंसर क्या होगा? टेप रिकॉर्डर की टेप किससे लेपित रहती है? तो ये है फेरोमैग्नेटिक चूर्ण, फेरोमैग्नेटिक चूर्ण, B is the right answer. Next question number तीन की बात करते हैं। सोडियम धातु को डुबाकर रखा जाता है, तो सोडियम धातु को सदैव किसमें डुबा के रखा जाएगा? इसका राइट आंसर सभी को पता होना चाहिए, केरोसिन ऑयल में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार की बात करते हैं। यूरिया का रासायनिक नाम बताना है। यूरिया प्रयोगशाला में बनने वाली सबसे पहली पदार्थ थी ये, ठीक है, सबसे पहली यौगिक। राइट आंसर क्या हो जाएगा चार का? यूरिया का रासायनिक नाम क्या हो जाएगा? तो carbamide, carbamide, C is the right answer. Next question number पाँच की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच में कह रहा है वह तत्व जो ऑक्सीजन से प्रतिक्रिया नहीं करता है क्या कहलाएगा? तो ऑक्सीजन से अगर वो प्रतिक्रिया नहीं कर पाता है तो वो आयोडीन कहलाएगा, iodine, B is the right answer. Question number छः की बात करते हैं। रेयान, नायलॉन और पॉलिस्टर एक ऐसा रेशा है, उसे क्या कहते हैं? नायलॉन, पॉलिस्टर और रेयान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संश्लिष्ट प्रकार के रेशे हैं। यूपी पीसीएस 2014 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, यूपी पीसीएस 2014 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है मरकरी को किस धातु के पात्र में रखा जा सकता है? मरकरी मतलब पारा को किस धातु के पात्र में रखा जाएगा? तो लोहा, C is the right answer. Next question number आठ की बात करते हैं। निम्न में कौन जल से हल्का होता है? चार ऑप्शंस दिए गए हैं, जल से हल्का कौन है? चार options, aluminium, magnesium, sodium, manganese. Right answer क्या हो जाएगा आठ का? तो राइट आंसर हो जाएगा sodium, B is the right answer.
क्वेश्चन नंबर नौ की बात करते हैं, सामान्य ट्यूबलाइट में कौन सी गैस भरी होती है? तो ट्यूबलाइट जो नॉर्मली ट्यूबलाइट है उसमें सदैव कौन सी गैस रहेगी? आर्गन के साथ मरकरी वेपर। ठीक है, आर्गन के साथ मरकरी वेपर भरी रहती है सामान्यतया ट्यूबलाइट में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस की बात करते हैं, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया किसे कहते हैं? मोस्ट पॉपुलर क्वेश्चन है, most popular question, most popular question है ये। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया किसे कहा जाता है? तो milk of magnesia, milk of magnesia right answer हो जाएगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहा जाता है। D is the right answer. Question number ग्यारह की बात करते हैं, क्वार्टज किससे बनता है? क्वार्टज, तो क्वार्टज सदैव किसका बना रहता है? तो ये बना रहता है कैल्शियम सिलिकेट का, calcium silicate. B is the right answer. Next question number बारह की बात करते हैं, सोने के आभूषण बनाने के लिए किस धातु को मिश्रित किया जाता है? तो सोने के आभूषण बनाने में सदैव किस धातु का मिश्रण किया जाएगा, मिलाया जाएगा? तो होता है कापर। कापर को सोने के साथ मिलाकर उसको मजबूती प्रदान की जाती है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करते हैं, पोलैंड सीमेंट के आविष्कारक कौन हैं? तो पोलैंड सीमेंट के आविष्कारक जोसेफ स्पीडन साहब हैं, Joseph Speedon. C is the right answer. Question number चौदह की अगर बात करते हैं, सबसे भारी धातु कौन सी है? तो सबसे भारी धातु यहाँ चार ऑप्शंस दिए गए हैं, lithium, iron, osmium, silver. Right answer क्या हो जाएगा? सबसे भारी धातु, राइट आंसर इसका सभी को पता होना चाहिए, osmium. B is the right answer. Question number पंद्रह की बात करते हैं, प्याज एवं लहसुन में गंध किस कारण होती है? प्याज और लहसुन में सदैव जो गंध का कारण है वो है पोटेशियम। पोटेशियम की मात्रा अधिक पाई जाती है प्याज और लहसुन में, उसी कारण बदबू करता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करते हैं, हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत क्या है? तो हाइड्रोकार्बन्स का जो प्राकृतिक स्रोत है उसे क्या कहते हैं? तो हाइड्रोकार्बन सदैव पाया जाता है कच्चा तेल। ठीक है, is the right answer. Question number सत्रह की बात करते हैं, किस गैस का प्रयोग सिगरेट लाइटर, सिगरेट लाइटर में होता है? सिगरेट लाइटर में पीला पीला पदार्थ भरा होता है, उसी का पूछा जा रहा है क्या है, तो किस गैस का मिश्रण है वो? तो कौन सा गैस हो जाएगा? ब्यूटेन सदैव पाया जाएगा। A is the right answer. Next question number अट्ठारह की अगर बात करते हैं, सिरका किसका जलीय विलयन है? तो सिरका सदैव किसका जलीय विलयन हो जाता है? तो सिरका सदैव पाया जाता है एसिटिक अम्ल का जलीय विलयन, एसिटिक अम्ल। D is the right answer. Question number उन्नीस की बात करते हैं, पनीर निम्न में किसका उदाहरण है? तो पनीर, पनीर दूध का बना हुआ एक पदार्थ है पनीर। पनीर सदैव किसका उदाहरण हो जाएगा? तो पनीर जो है वो सदैव जेल का उदाहरण होगा, एक जेल का। A is the right answer.
क्वेश्चन नंबर बीस की बात करते हैं, सिरका का रासायनिक नाम बताना है। सिरका, सिरका का रासायनिक नाम क्या हो जाएगा भैया? तो सिरका का रासायनिक नाम जो होगा ethanoic acid, ethanoic acid, B is the right answer. Next question number इक्कीस, पेट्रोल एक मिश्रण है, तो पेट्रोल सदैव किसका मिश्रण होता है? तो पेट्रोल सदैव एलिकेन का मिश्रण होता है, alkane, A is the right answer. Question number बाईस की बात करते हैं, पॉलीथीन प्राप्त होता है, तो पॉलीथीन कहाँ से प्राप्त होगा भैया? तो पॉलीथीन एथिलीन के बहुलकीकरण से प्राप्त होता है पॉलीथीन, ठीक है, एथिलीन के बहुलकीकरण से प्राप्त हो पाता है polythene. C is the right answer. Question number तेईस की बात करते हैं, किस संश्लिष्ट रेशे को कृत्रिम सिल्क के नाम से जाना जाता है? कृत्रिम सिल्क, तो कृत्रिम सिल्क रेयान को जाना जाएगा, rayon, B is the right answer. Question number चौबीस की बात करते हैं, नायलॉन है, तो नायलॉन क्या होता है भैया? सदैव नायलॉन होता है पॉलीएमाइड, पॉलीएमाइड, नायलॉन सदैव एक पॉलीएमाइड होता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की अगर बात करते हैं, कार्बन का क्रिस्टलीय रूप क्या कहलाता है? तो कार्बन का क्रिस्टलीय रूप जो है वो सदैव कहलाएगा हीरा, ठीक है, कार्बन का क्रिस्टलीय रूप हीरा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छब्बीस की बात करते हैं, कांच किसका मिश्रण होता है? तो कांच किसका मिश्रण है? बहुत बार वनडे एंट्रेंस में रिपीट हुआ क्वेश्चन है। कांच किसका मिश्रण हो जाता है? बालू और सिलिकेट का, बालू और सिलिकेट का। C is the right answer. Question number सत्ताईस की बात करते हैं, डायनामाइट में मुख्य रूप से पाया जाता है, तो डायनामाइट में मुख्यतः क्या पाया जाता है? तो डायनामाइट में जो सदैव पाया जाएगा नाइट्रोग्लिसरीन पाया जाएगा, nitroglycerine, C is the right answer. Question number अट्ठाईस की बात करते हैं, किस अम्ल में ऑक्सीजन हो ही होता है? ऑक्सीजन नहीं होता है। कौन सा अम्ल है जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा नहीं होती है? अट्ठाईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, C is the right answer, H two S O four. Next question number उनतीस की बात करते हैं, शौचालय में उपयोग किए जाने वाले दुर्गंधनाशक में होता है, तो दुर्गंधनाशक में क्या होता है? सदैव बेंजीन पाया जाएगा, benzene, B is the right answer. Question number तीस की अगर बात करते हैं, वेल्डिंग में इस्तेमाल की जाने वाली गैसों में क्या होता है? तो वेल्डिंग में इस्तेमाल की जाने वाली गैस सदैव किसका मिश्रण कहलाती है? तो सदैव होता है ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस का मिश्रण। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट हुआ यह क्वेश्चन है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऑक्सीजन एवं एसिटिलीन का मिश्रण ही वेल्डिंग गैस में इस्तेमाल होता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस की बात करते हैं, पृथ्वी की पर्पटी में निम्न में से कौन सा तत्व सबसे अधिक पाया जाता है? तो पृथ्वी की पर्पटी में सदैव एल्यूमिनियम की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, aluminium, C is the right answer. Question number बत्तीस की अगर बात करते हैं, अग्निशमयक से निकलती है, तो अग्निशमयक जो आता है आग बुझाने वाला संयंत्र, उससे सदैव क्या निकलेगी? तो आग पे काबू पाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू निकलना बहुत ज़रूरी है, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा सी।
क्वेश्चन नंबर तैंतीस की अगर बात करते हैं, रबर को मजबूत और उछाल लायक बनाने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है? तो रबर में उछाल लाने के लिए क्या मिलाया जाएगा? तो यहाँ पे मिलाया जाएगा sulphur. Sulphur, C is the right answer. Question number चौंतीस की अगर बात करते हैं, कच्चा एल्युमिनियम किस नाम से जाना जाता है? तो कच्चा एल्युमिनियम को हम लोग यानी उसके एस को किस नाम से जानेंगे? पायराइट। पायराइट, कच्चा एल्युमिनियम का नाम है pyrite. C is the right answer. Next question number पैंतीस की बात करते हैं, आवर्त सारणी में डब्लू अक्षर किस तत्व को दर्शाता है? Most in most important question है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डब्लू अक्षर किस तत्व को दर्शाता है आवर्त सारणी में? तो ये टंगस्टन को दर्शाता है, सदैव टंगस्टन। ठीक है, बल्ब के अंदर क्या लगा होता है? फिलामेंट लगा होता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस की छत्तीस की अगर बात करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड की कितनी मात्रा वायुमंडल में विद्यमान है या पाई जाती है? तो जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट केवल पाई जाती है सी ओ टू वायुमंडल में। ठीक है, जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट ये वायुमंडल में पाई जाती है सी ओ टू की मात्रा, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, परमाणु का द्रव्यमान व्यक्त किया जाता है। तो परमाणु का जो द्रव्यमान है वो सदैव व्यक्त किया जाएगा ए एम यू में, ए एम यू में। ठीक है, ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। चैनल के साथ पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे और आप चैनल का भरपूर लाभ ले सकें। बात करते हैं अगर पीडीएफ फाइल की, तो यहाँ पे सारी PDF files free of cost हैं। ठीक है, पीडीएफ फाइल के लिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। कोई भी वन डे एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो, पीडीएफ फाइल फ्री पाने के लिए आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।